रिकोर्टिंग तो स्टार्ट है ना इस्टार्ट करो ओके राइजन 5 5600 एक और इंटल i7 9700K और 10 जनरेशन को आज इसका बैर करेंगे स्पीड किसकी तेज़े कौन सा बैटर है और कौन सा आपको खरीचने चाहिए आर इसी टोपिक पर इसी वीडियो में बात होगी लैट्स स्टार्ट और दोन प्रोसेसर के सबसे पहले हम कोर्स की बात करते हैं तो इंटल i7 के अंदर आपको फिलेगे और राइजन 5 के अंदर आपको फिलेंगे जो कि इंटल i7 में इस दो कोर्स जयाता है राइजन 5 के कंपैरिशन में चेच फाइल की बात करते हैं कि 3 MB केच करेगा, Intel i7 आपका 12 MB केच करेगा और Ryzen 5 आपका 35 MB केच करेगा जो कि बहुत ही ज्यादा है आई Intel i7 के कंपारिजन में केच फाइल CPU Threads की बात करते हैं तो Intel i7 आपको CPU Threads में 8 Threads देगा और Ryzen 5 आपको 12 त्रिट्स देगा जो कि 4 त्रिट्स ज्यादा है Ryzen 5 के अंदर Intel i7 के comparison में बेस क्लोक स्पीड की बात करें तो Intel i9 की बेस क्लोक स्पीड होगी 3.6 GHz की और Ryzen 5 की होगी 3.7 GHz की जो कि 0.1 GHz Ryzen 5 ज्यादा है Multicore Speed Score की बात करते हैं तो i7 को मिले है 1194 का score और Ryzen 5 का 1292 का score मिले है जो कि Ryzen 5 का score ज्यादा है Intel i9 में लाइटनो ग्राफिक के बात करते हैं तो Intel i9 की 12 Nm की चीप होगी और Ryzen 5 के अंदर आपको सिर्फ 9 Nm की ही चीप मिलेगी जो कि Intel i9 की काफी बड़ी चीप है Ryzen 5 के comparison में Power consumption की बात करें तो Intel i7 के अंदर आपको 95 watts का power consumption मिलेगा और Ryzen 5 के अंदर आपको 65 watts power consumption मिलेगा जो कि Intel i9 ज्यादा power consumption करेगा Ryzen 5 के comparison में यह कब दोनों launch हुए थे तो Intel i7 आपका 27 में 2018 में हुआ था और Ryzen 5 आपका November 5 2020 में launch हुआ था जो कि Ryzen 5 ज्यादा लेटेस्ट है Intel i7 के comparison में प्राइजिंग की बात करते है तो प्राइजिंग का इसमें दोनों में Intel i7 में आपको 36,299 का प्राइज होगा जो कि 36,299 का प्राइज इंटल i7 का और आपको आपको आपकी क्या ज़रूरत है आप प्रोसेसर खरी सकते हैं कि आपको किस चीज में जाना है और किस चीज के लिए चीज के लिए चीज होगा तो थैंक्स वर वाचिंग अबर चैनल झाल